नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज बात करने वाले हैं जो भी यूनिवर्सिटी या फिर जो भी कॉलेज के छात्र हैं, जो भी बीए के छात्र हैं और जिनका सब्जेक्ट हिंदी है, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BA Hindi मॉडल क्वेश्चन के बारे में। लगातार हम आपको हिंदी की जो क्वेश्चन है टॉप लेवल के और मॉडल पेपर प्रोवाइड कर रहे हैं, जिससे आपको आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्प मिले और आपको काफ़ी सफलता भी मिले। आज इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन होने वाले वो टॉप लेवल के होने वाले। अगर आप ये सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ के जाते हैं तो पाँच छः नंबर हंड्रेड परसेंट आपके क्लियर ही क्लियर हो जाएंगे, ये गारंटी के साथ मैं कह सकता हूँ। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ेंगे और जिन भी छात्रों का एग्जाम सेशन 2021 और 22 के सेशन में यानी कि 2022 में है, उनके लिए तो खासकर इंपॉर्टेंट वीडियो है। वीडियो को पूरा देखेंगे तभी आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आएंगे और सारी चीज़ें आप लोग को अच्छे से आएंगी, ठीक है। यानी क्वेश्चन और आंसर दोनों हम आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं। ये वीडियो उन छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है जिन भी यूनिवर्सिटी में ऑब्जेक्टिव यानी कि ओएमआर शीट पे एग्जाम होंगे या फिर मल्टीपल क्वेश्चन आने वाले हैं। तो इस वीडियो में जो पहला क्वेश्चन मैंने रखा है वो है कि एकांकी रचनाओं का प्रारंभ किस युग से हुआ है। अगर आप ध्यान से सारे क्वेश्चन समझेंगे तो मैंने पहले ही कर दिया, पाँच से छः नंबर आपको क्लियर ही क्लियर हो जाने हैं। तो कौन नहीं चाहेगा कि पाँच छः से छः नंबर ना मिले, तो आप सभी चाहेंगे तो सभी वीडियो को ध्यान से देखें। ऑप्शन मिल जाएंगे शुक्ल युग, प्रसाद युग, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग। तो इस एकांकी रचनाओं का प्रारंभ जब है, एकांकी ध्यान में रखिएगा, रचनाओं का प्रारंभ किस युग से माना जाता है, तो आप लोग को ऑप्शन मिल ही गए। तो इस क्वेश्चन में से जो राइट आंसर हो जाएगा यानी कि इन ऑप्शनों में से हो जाएगा भारतेंदु युग। एकांकी रचनाओं का प्रारंभ भारतेंदु युग से माना जाता है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि विषयों के आधार पर एकांकी के कितने भेद किए गए हैं, पाँच, आठ, छः, नौ। विषयों के आधार पे जो एकांकी के जो भेद किए गए हैं वो किए गए हैं आठ, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा B number. Okay, next question की ओर बढ़ेंगे। लिखा कि सीमा रेखा एकांकी किसकी है, भुवनेश्वर की, जयशंकर प्रसाद की, निराला की, विष्णु प्रभाकर की। तो जो सीमा रेखा एकांकी है वो जो है वो श्री किसकी है, इन ऑप्शन आप लोग देख लीजिएगा। इन ऑप्शन में जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर, यानी कि विष्णु प्रभाकर। सीमा रेखा एकांकी विष्णु प्रभाकर जी की, इसलिए राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे डी नंबर। बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में से एकांकी होता है, यानी कि एकांकी क्या होता है। आप लोग सोचते होंगे एकांकी क्या चीज़ है, तो इसमें आप लोग को आंसर मिल जाएगा। लिखा है कि लघु उपन्यास, लघु नाटक, लंबी कहानी, दृश्य काव्य। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा यानी एकांकी होती है या फिर एकांकी होता है, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है आपके एग्जाम में। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दृश्य काव्य, यानी कि एकांकी एक दृश्य काव्य है, ठीक है। राइट आंसर डी पे क्लिक करेंगे, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि बादल की मृत्यु एकांकी का रचना काल कब है, यानी कि जो बादल एक एकांकी है जिसकी रचना किस सन में की गई थी या फिर कब हुई थी। ऐसे कई प्रकार के घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, लेकिन आंसर उसका एक ही होगा। जो राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा 1930, यानी सिलेक्ट करेंगे हम सी नंबर। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि शिल्प सॉरी शिल्प विधान को दृष्टि से, यानी कि शिल्प विधान के दृष्टि से एकांकी के कितने तत्व माने जाते हैं। कहीं का टाइप करने में मिस हो जाता है तो यहाँ पर होना चाहिए था कि शिल्प विधान के दृष्टि से, ठीक को हो गया, एकांकी कितने तत्व माने गए, छः नौ सात बारह। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सात, यानी कि सी नंबर। ठीक है, चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि छायावादोत्तर युग के एकांकीकार हैं हरिकृष्ण प्रेमी जी, प्रताप नारायण जी और डॉक्टर लक्ष्मी नारायण जी और डी नंबर जगमोहन। तो छायावादोत्तर युग के जो एकांकीकार हैं, ठीक है, जो एकांकीकार हैं वो डॉक्टर लक्ष्मी नारायण जी हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हो जाएगा सी नंबर। इन ऑप्शनों में से जो छायावादोत्तर युग के एकांकीकार हैं वो श्री लक्ष्मी नारायण जी हैं, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कबूतर खाना किसकी एकांकी है? एक कबूतर खाना एकांकी है, वो किस कवि की है या फिर किस रचनाकार की है? इन ऑप्शनों में से कौन सही होगा वो आप लोगों को टिक करना होगा। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर उपेंद्र नाथ अश्क। कबूतर खाना जो है वो उपेंद्र नाथ अश्क जी की एकांकी, इसलिए राइट आंसर आंसर जो होगा बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से हिंदी के प्रमुख एकांकीकार कौन है? रेणु, उपेंद्र नाथ अश्क, धर्मवीर भारती, जैनेन्द्र। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि हिंदी के जो प्रमुख एकांकीकार हैं कौन हैं, वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा क्या? राइट आंसर आप लोग सेलेक्ट करिए, उपेंद्र नाथ अश्क। ओके, क्या राइट आंसर हो जाएगा? इन नौ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपेंद्र नाथ अश्क। हम बी पे क्लिक करेंगे दोस्तों। सॉरी, यानी कि आठ नंबर क्वेश्चन फिर से पढ़ते, शायद मुझे लग रहा है आंसर गलत मैंने बोल दिया है। यहाँ पर आप लोग यहाँ पर देखिए लिखा है कबूतर खाना किसकी एकांकी है? तो जो कबूतर खाना है वो जगदीश चंद्र जी की रचना है। सॉरी, मैंने आप लोगों को पहले बता दिया था उपेंद्र नाथ अश्क है, लेकिन इस कबूतर खाना जो है एकांकी वो जगदीश चंद्र जी की है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे हम A number. Okay, next question है, यानी कि नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने बता दिया आपको। इसका नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, लिखा है कि एक घूंट एकांकीकार का रचना काल क्या है? यानी कि जो एक घूंट एकांकी है, ठीक है, उसकी जो रचना है किस सन में हुई थी या रचना काल बताइए। ऑप्शन आपको मिल गए हैं 1922, 1951, 1929, 1935। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उन्नीस सौ उनतीस, यानी कि सी नंबर। ठीक है, क्लिक करेंगे सी पे।
बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि हिंदी का प्रथम एकांकी किसे माना जाता है? ठीक है, तो एक घूंट को, नील देवी को, करवा को, बादल की मृत्यु को। सूत्रों के मुताबिक ये जानकारी मिली है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर तो हम आपको बताएंगे, लेकिन ध्यान में रखिएगा बहुत ही टॉप लेवल का और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिखा है कि हिंदी का प्रथम एकांकी किससे माना जाता है। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ग्यारह नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक घूंट, यानी कि ए नंबर एक घूंट है प्रथम एकांकी। ठीक है, ध्यान में रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि हिंदी एकांकी का जनक किसे माना जाता है। यहाँ पर अही हो गया है लेकिन है होता है, ठीक है, यथा, ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है। ऑप्शन आपको मिल गए हैं मोहन राकेश, रामचंद्र भारतेंदु हरिश्चंद्र, अज्ञेय। बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है कि हिंदी एकांकी का जनक किसे माना जाता है। तो इस ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है, इसलिए हम सिलेक्ट करेंगे सी पे, ध्यान में रखिएगा। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को एकांकी का जनक माना जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद जरूर रखिएगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मात, ठीक है, मातृ मंदिर किसकी एकांकी है? धर्मवीर भारती की, पूर्ण सिंह की, हरिकृष्ण प्रेमी की, महादेवी वर्मा की। तो जो मातृ मंदिर है वो श्री हरिकृष्ण प्रेमी जी की एकांकी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी पे हम क्लिक करेंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि संकलय त्रय क्या है? लघुता, गरिमा, महिमा, समय, स्थान, कार्य। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा यानी कि संकलय त्रय है जो है वो है समय स्थान का कार्य, यानी कि समय स्थान कार्य है, इसलिए राइट आंसर डी नंबर पे हम सिलेक्ट करेंगे। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। लिखा है कि भोर का तारा एकांकी किसकी है? विष्णु प्रभाकर की, जैनेन्द्र की, जगेश जगदीश चंद्र माथुर की, मोहन राकेश की। तो भोर का तारा जो एकांकी है, ठीक है, भोर का तारा जो एकांकी है उसके जो एकांकीकार हैं वो जगदीश चंद्र माथुर जी हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एकांकी में सुधार अनिवार्य होता है। तो ऑप्शन इसमें कहने का मतलब यह है एकांकी में सुधार अनिवार्य होता है, हाँ नहीं, कभी नहीं, इनमें से कोई नहीं। तो इनमें आप लोगों को आंसर देना है। तो एकांकी में सुधार अनिवार्य होता है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा यानी सोलह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हाँ, एकांकी में आप सुधार कर सकते हैं, इसलिए राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नदी प्यासी थी एकांकी किसकी है? धर्मवीर भारती की, रामचंद्र शुक्ल जी की, भारतेंदु हरिश्चंद्र की, की मोहन राकेश की। तो जो नदी प्यासी थी एकांकी, जो एकांकीकार हैं इसके वो हैं धर्मवीर भारती जी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे ए नंबर।
ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि दीपदान किस विधा की रचना, बहुत इंपॉर्टेंट और top level question, note down please, इसे आप लोग नोट डाउन या स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा क्योंकि ये आपके एग्जाम में आ सकता है। ऑप्शन मिल जाएंगे नाटक, एकांकी, उपन्यास, कहानी। तो दीपदान जो है वो जिस विधा का, जिस विधा की रचना है उसका नाम है एकांकी, इसलिए बी नंबर पे हम क्लिक करेंगे, यानी कि दीपदान एकांकी विधा की रचना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में आधुनिक एकांकी नाटकों का भीष्म पितामह किसे कहा जाता है? गुलाब राय को, डॉक्टर डॉक्टर रामकुमार वर्मा को, शिवपूजन को, धर्मवीर भारती को। तो हिंदी में आधुनिक एकांकी नाटकों का भीष्म पितामह जो कहा जाता है वो कहा जाता है राम कुमार को, यानी कि डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी को। क्वेश्चन का राइट आंसर बी पे हम सिलेक्ट करेंगे क्योंकि राइट आंसर यही होगा। ठीक है, चलिए बढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि प्रेम योगिनी एकांकी किस युग की रचना है? शुक्लोत्तर युग की, शुक्ल युग की, भारतेंदु युग की, प्रसाद युग की। तो जो प्रेम योगिनी एकांकी है, ठीक है, जो प्रेम योगिनी एकांकी है वो भारतेंदु युग की, ठीक है, एकांकी है, एकांकी, ठीक है, भारतीय युग की जो भारतेंदु युग की प्रेम योगिनी एकांकी है, ठीक है, भारतेंदु युग की है, सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि करवा एकांकी किसकी कृति है? अज्ञेय की, जयशंकर प्रसाद की, भुवनेश्वर प्रसाद की, हरिकृष्ण प्रेमी की। तो करवा एकांकी जो है, ठीक है, जो करवा एकांकी है वो भुवनेश्वर प्रसाद जी की है, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हम सिलेक्ट करेंगे वो करेंगे सी नंबर। ठीक है, बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा कि निम्न में से, ठीक है, प्रत्या, ठीक है, प्रतीका, सॉरी इसमें फिर से क्वेश्चन पढ़ेंगे। निम्न में से, ठीक है, प्रतीकात्मक, ठीक है, प्रतीकात्मक एकांकीकारों में प्रमुख कौन है? धर्मवीर भारती, भुवनेश्वर, विष्णु प्रभाकर, निराला। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भुवनेश्वर, याद रखिएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। बाईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भुवनेश्वर, यानी कि बी नंबर। क्लिक करेंगे बी पे। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि बहू की विदा, ठीक है, बहू की विदा एकांकी किसकी है? विनोद रस्तोगी की, मोहन राकेश की, जगदीश चंद्र माथुर की और शिव पूजन सहाय की। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि विनोद रस्तोगी। ध्यान में रखिएगा, बहू की विदा एकांकी विनोद रस्तोगी की है, ए नंबर राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है कि एकांकी साम्यता कितने समय की होनी चाहिए? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो सामान्य, जो सामान्य आप एकांकी कहेंगे, ठीक है, सामान्य, उसका टाइम क्या होगा, यानी कि कितने समय की होनी चाहिए? पचास मिनट की, एक से दो मिनट की, तीस से पैंतालीस मिनट की, आठ मिनट की। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा तीस से पैंतालीस मिनट की, इसलिए हम क्लिक करेंगे राइट आंसर पे सी पे। ध्यान में रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट और जनरली भी क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन है कि ए, सुखी, ठीक है, सूखी डाली एकांकी किसकी है? रामचंद्र जी की, उपेंद्र नाथ अश्क की, जयशंकर प्रसाद की, रामकुमार वर्मा की। तो जो सूखी डाली एकांकी है, ठीक है, यानी कि 25 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उपेंद्र नाथ अश्क। सूखी डाली एकांकी उपेंद्र नाथ अश्क की है, बी नंबर राइट आंसर। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि मिट्टी का शेर एकांकी किसकी है? गंगा प्रसाद श्रीवास्तव की, सेठ गोविंद दास की, कुंवर बहादुर की, गोविंद बल्लभ पंत की। तो 26 नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, option number A Ganga Prasad Srivastava. ठीक है, क्लिक करेंगे ए पे हम, ए नंबर। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि विकास क्रम की दृष्टि से हिंदी एकांकी साहित्य को कितने भागों में बांटा गया था? हालांकि कई दृष्टि से बताया, ऊपर आपने देखा था, ठीक है, कितने भागों में बांटा गया। यहाँ पर लिखा है क्वेश्चन कि विकास क्रम की दृष्टि से हिंदी एकांकी साहित्य को कितने भागों में बांटा गया था। आपको ऑप्शन मिल ही गए हैं इसमें, तो राइट आंसर हो जाएगा वो हम आपको बता देते हैं, डी नंबर 4 भागों में बांटा गया। ओके, चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। लिखे, लिखा है कि चरवाहे एकांकी किसकी है? कुंवर बहादुर की, उदयशंकर भट्ट की, उपेंद्र नाथ अश्क की, जयशंकर प्रसाद की। तो जो चरवाहे एकांकी है, ठीक है, जो चरवाहे एकांकी है वो उपेंद्र नाथ अश्क की है, इसलिए राइट आंसर हम क्लिक करेंगे सी पे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि डॉक्टर नागेंद्र ने हिंदी एकांकी के विकास के श्रेय किसे दिया है? यानी कि डॉक्टर नागेंद्र जी जो हैं उन्होंने हिंदी एकांकी का जो विकास हुआ है उसका श्रेय, मुख्य श्रेय किसे दिया है इन्होंने नागेंद्र जी के अनुसार? जयशंकर प्रसाद को, निराला को, अज्ञेय के, धर्मवीर भारती को। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा नागेंद्र के अनुसार हिंदी एकांकी के विकास में जो श्रेय जाता है वो जयशंकर प्रसाद जी को जाता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे हम ए नंबर। ओके, चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि चारुमित्रा किसकी एकांकी है? अज्ञेय की, जयशंकर प्रसाद की, रामकुमार वर्मा की, भुवनेश्वर की। तो जो चारु, ठीक है, चारु मित्र एकांकी है उसका राइट आंसर, यानी कि एकांकी जो किसकी है उसका राइट आंसर शायद आप सभी को मालूम होगा, क्योंकि एक, एक दो दिन पहले मैंने वीडियो अपलोड की थी उसमें बताया था रामकुमार वर्मा जी की, यानी कि चारु, चारु मित्रा जो है वो किसकी एकांकी है। तो उसमें मैंने आपको बताया था रामकुमार वर्मा जी, और ये एकांकी के से संबंधित क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए थे, तो इस क्वेश्चन का भी राइट आंसर हो जाएगा रामकुमार वर्मा। ओके, तो आज के इस वीडियो में पूरे के पूरे मैंने एकांकी से संबंधित पूरे टॉप लेवल के 30 क्वेश्चन इंक्लूडेड किए थे, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आप अच्छे समझ के जाते हैं तो आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी आगे वीडियो में। ठीक है, कोई क्वेश्चन है, कोई कमेंट है तो बेशक कमेंट करके पूछे। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।